दोस्तों, आज हम सीखने जा रहे हैं अपनी खुद की Shortcut key बनाना। जब भी हमें किसी सॉफ्टवेयर को खोलना होता है तो हम अपनी खुद की Shortcut key बनाकर उससे उस सॉफ्टवेयर को खोल सकते हैं। सबसे पहले हमें उस सॉफ्टवेयर के ऊपर जाना होगा जिसे हमें खोलना है। जैसे कि मान लीजिए हमने एम एस वर्ड को लिया, उस पर राइट क्लिक करेंगे, प्रॉपर्टी पे जाएंगे और जहां पर लिखा हुआ है Shortcut key, वहां पर हम अपनी कोई नई Shortcut key दबाएंगे जो अभी तक यूज़ ना की हो। एग्जाम्पल, हमने कंट्रोल दबाया, शिफ्ट दबाया और शिफ्ट के साथ डी दबाया, then apply, okay, हो गया। अब जब भी कभी हम कंट्रोल शिफ्ट डी दबाएंगे हमारा एम एस ऑफिस हमारे सामने खुल जाएगा। धन्यवाद।